हपी हपी बज़े तू यू जर्म दिवस ये तुहारा बड़ा ही लगता प्यारा आई बहार लेकर है अनुखा नजारा सदा सलामति सदा खुश रहना के हिता जहान तूरा हपी हपी बज़े तू यू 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 हर दिल से एक लेफर लाखों लाखों बढ़ाए जिन्दगी में तुहारे सुहान घड़ी आए अती आदरनी घड़ाजी को एक बार पुना हम सभी जनम दिन की अनन्त अनन्त दुआएं देते हैं शुक्तामनाई देते हैं आप दिर्धाईयों हैं शताईयों हैं और स्वस्त रहते हुए जो ही हम सब का मार्ग दर्शन करते रहें तो इससे पूर्व कि आप सब अपने शुक्तामनाई लेकर आएं मैं चाहूंगा कि धर्धाजी ही शुरवात में हम सब को आज आपकी जो सुन्दर बाबा से सुबह से रोहरी हान हो रही है या जो सुन्दर पेरनाय प्राप्त हो रही है वर्तमान समय हम सब के लिए भी जो सब कामनाई भविश के लिए संसार को कुछ देने के लिए मैंने बाबा कहा आज वो पक कर दो बर्दाने साथ दे दो कि जो मेरी ये सुब कामनाई है वो पूर्ण हो मैं पूर्ण कर सकूं तुरंत बाबा का एक महावाक्य गुजने लगा पुद्धी में मुझे याद नही ये हो नहीं सकता है। लेकिन किचाब ऐसा हुआ कि बाबा के प्वाचा आगए है, आए तो बाबा से बहुत कुछ मिलने लगा, पहले दिन से ही मिला, अव्यक्त बाबा हुए, बहुत मिलन हुआ, बहुत चीजे मिली, उन दिनों हमें पता नहीं था कि ये वर्दान है बाबा के, जैसे जैसे वो खली भूत होते गए, तो लगा ये तो बर्दान दे दिये थी बाबा ने, कहा कुछ, तब तो हम कहते थे बाबा ने आज मुझे ये अच्छी बात कही, मजा आ गया, लेकिन पीछे पता चला ये तो बर्दान पर ले, तो ये बहुत अच्छी बात रही, बाब बुला लेते थे हमें, कई बार, तबं किचन में, दो ही भाई थे, और बोलीदा भी, दो तिन और, कई बार बाबा सबेड़े आए, और जारा बजे जाते थे, तो कहते थे, किचन वाले बच्चों को बुलाओ, आपे ही, और बहुत अच्छा मिलन होता था, तो मिलन भी बह होत रहा, और प्यार भी बहुत मिला, और मुझे ऐसा लगा कि बाबा मुझे तयार कर रहा है, मैं आजकल जो बाबा को सुक्रिया करता हूं, तो एक बात आपे ही दिल से निकलती है, मिला तो बहुत कुछ है उससे, पर बाबा अपने मुझे बहुत योग दोताई थी, वो स मिली है उपर से, जोग सेवाओं में यूज होती है, एक प्राइवेट पाज सुना देथा हूं, हमारे संपर्क में एक भाई है, जो बहुत अच्छा संदेशी है, और बाबा से किलियर मैसेज वाता है, तो जब गुल्जार दादी गई, जानकी दादी गई था, तो मैंने पूछा, जानकी दादी गई, कि बाबा, मेरा नंबर कब लगेगा, हमें ये तो हैं नहीं कि हमने कुछ किया नहीं, जिंदगी में बहुत कुछ किया है, जब चाहे बुला ले, चले थोषता है पूरी, तो उस भाई ने बताया कि बाबा ये बात सुनके खुष नहीं हुए बच्चा ये क्यों पूछता है, और एक बहुत सुन्दर बात कह दी, है तो प्राइवेट, पर मेरे मुख पर आ गई, तो आप पूछते रहेंगे, वो क्या थी, तो मैं बताई देता हूँ, सुन्दर बात है, बाबा ने कहा बच्चे को तो सब को गाइड करना है अंत तक, बहुत अच्छा होता है, जब कोई बताता है, बताते ही रहते हैं लोग, रोज एक तो गुड न्यूज बताते ही हैं, हमारी ये विमारी ठीक हो गई, हमारी ये समस्य ठीक हो गई, मेरा सेलेक्शन हो गया, मेरा ये एकजान के लियर हो गया, बच्चे की ऐसी हाल थी, वो ठीक हो गया, तो मुझे तो अच्छी तरह पता क यह कोई मेरे कहने से नहीं हुआ, यह तो उपर से काम होता है, वो किसे को लिमित बना देता है, माध्यम, कि वे इनके द्वारा तुमें यह मिलेगा, करूंगा मैं, पर यह जीट ठीक होई है, तो ऐसे अनुभाव, रोज आते हैं, रोज एक तो, बहुत खुशी होती है कि बा है, तन को भी बहुत अच्छा रख रहा है, चोटी-मोटी बाते आती है, पार करा देता है, बहुत सहज, मैं तो कुछ भी हो, तो बाबा को कहता हूँ, बाबा, भेजो किसी को मुझे ठीक करने के लिए, और कोई न कोई आ जाता है, मिल जाता है आपे, तो बाबा को बहुत बहुत सुक्रिया, योग कर रहे थे, मैंने बाबा को बुलाया, सब तो आई रहे, पर आप सबसे पहले आ जाओ, और मुझे फिल वाके बाबा ने आकर, शिर पे हात रख लिया है, वर्दामी बहुत खुस हैं, और जीते रहू का वर्दाम बहुत है, जीते रहू का वर्द लक्स भी रखता रहों, कुछ भी आए, उससे हमें सीखना है, और अपनी सक्तियों को और बढ़ा देना है, तो बहुत सुन बड़ी आत्रा रही है, आप सबाए आप सबको भी बहुत बहुत थेंक्स, आपका प्यार दिख रहा है मुझे सबका, और बाबा को सब से पहले थ उसने आके असिर्वात दिया है, और हमें पूर्ण विश्वास है के बाबा हमसे अच्छे-च्छे कारीए कराता रहेगा, और आगे की यात्रा और सुन्दर होगे, थेंक्यू वेरी मच्च, ओंग जात्युक्त, अनिक तक हम सब का मार्गदर्शन करते रहेंगे, हम सब को पहुचा करके आई, हम साथ चलेंगे, हम सब के साथ साथ हैं, सबने बहुत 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 दिल से बहुत सारी जैसे, मैं क्या कहूं, आज तो सोशल मेडिया पे भी चाहे वो फेस्बुक हो, चाहे वोटसिप हो, सभी में बहुत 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 सबने अपने दिल की जी हैं एक मैं आपके सामने रख रहा हूं उसके पर आप सबको भी आमंत्रित करूंगा किसी ने कहा सूरत चान सितारे भी जिनके आगे नत्मस मास्टर सर्व शक्तिवान के आपके बताय अभ्यास से बुझे दीब भी प्रज्वलित हो जाएं हम सभी मास्टर ज्यान सूर्य के जनम दिवस की ये दूआ करते हुए मनाएं प्राता जी का जनम दिवस बार-बार आए पर इनकी उमर न घटा पाएं जोरदार तालियां गार-बार करें बनाई वे लकिर उमर जैसे मैंने प्राइड में कहा कि बिल्गुल भी न घटा पाएं बहुत शुक्रीजा के ते हैं और बहुत बहुत ही सुश्फमाला के साथ हम सब भी शरीख शामिल हैं जोरदार तालिया, अपनी तालियों के साथ, हम धाता जी को अपनी शुक्तामना है, अर पित कह रहे हैं, बहुत ही सुन्दर, आप देख रहे हैं, खुश्भूदार, लक्षवे चंद भाई जी, आईए, गीता बेन जी, संजे भाई, इन सारे पुश्भों से जादा जो चेहरा खिला हुआ है, वो सुरे भाई जी का खिला हुआ है, यह गुलाबों में रुहे गुलाब हैं, बहुत जोरदार तालियों के साथ हम पहले सुरे भाई जी को जनम दिनыл की मुबारक देते हैं, कहते हैं इस प्रित्वी पे बहुत कम जीवन और जनम ऐसे हैं जो सच मुझ सेलिब्रेट करने के लाइक हैं और हमारे सूरे भाई जी विशेश हैं ऐसे हैं जिनका जनम दिन क्या हर दिन सेलिब्रेट करना चाहिए पूरा जीवन सेलिब्रेट करना चाहिए पूरा कल्प मैं अभी अतिंद्रिय सुप के जूले के बैठ के और बहुत प्यार भरे कुछ भाव जनम दिन के लिखे हैं मैं उनके आगे अर्पित कर रहा हूँ आप सबकी तरफ से मैं सिरफ एक मादेम हूँ प्रिय सुर्य भाई जी जनम दिन की आपको बहार मुबारक इन पावल पलों में दैवी परिवार का प्यार मुबारक जनम दिन की आपको बहार मुबारक बाबा के अतुले सूरे हो आप तब ग्यान तेज शोरे हो हो आप आपके नाम सी उजली जनम की हर उजियार मुबारक जनम दिन की आपको बहार मुबारक खुशियां प्रेम स्वास्थे दे हर लमा आपको अलड़ी दे रहा है और खुशियां प्रेम स्वास्थे दे हर लमा आपको दामन में पदमों सितारे दे आसमा आपको खुशियां प्रेन स्वास्थे दे हर लमा आपको दामन में पद्मों सितारे दे आसमा आपको आपके सपनों का आपको संसार मुबारक जनम दिन की आपको बहार मुबारक दैवी परिवार का प्यार मुबारक शुब कामनाय लेकर छू रही आपको हवाएं हैं यह अरावली की हवाएं पीस पार्क के हुआएं देखे चलती हैं शुब कामनाय लेकर छू रही आपको हवाएं हैं और इन फृरिष्टे और परियों की छू रही आपको दुआएं हैं से भरा आपको ये संसार मुबारक जनुम दिन की आपको बहार मुबारक दैवी परिवार का आपको प्यार मुबारक संग आपके ये दैवी बगिया खिलती रहेगी गाइड बनके रहना है सदा बाबा ने कर रहे हैं संग आपके ये बगिया सदा खिलती रहेगी आपका साथ पाने की तकदीर मिली है कल्प कल्प मिलती रहेगी आपका साथ पाने की तकदीर मिली है हर कल्प मिलती रहेगी आला है जो सारे जहां में आला है नमबर वन आला है जो सारे जहां में आपको ऐसा फिरदार मुबारक जनम दिन की आपको बहार मुबारक जैवी परिवार का आपको प्यार मुबारक प्यार मुबारक आपने जो शब्द के प्रुष्परपित किये हैं सच बुछ बहुत ही शानदर बड़े दूर से यूपी से आप भ्राता जी के बर्दित पे यहां पढ़ा रहे हैं और अपने दिल की संदर भाव तौकात के रूप में पढ़ान कर रहे हैं आपने आपको दुनिया का सब्से भग्य साली आत्मा समझता हूं कि भाई साब के सानिध्य में बचपन वीता और इनी से सब कुछ शीखने को मिला जीवन में जो भी कुछ है वह इनी के द्वारा प्राप्थ हुआ और बहुत ही खुश नसीब हम सब हैं जो भाई साब का इस अंतिम जीवन में साथ मिला इस सिद्ध है कि पहले जनम से हम सदा साथ रहे हैं और इस जनम में भी साथ है इस बात को देखते हुए मैं अपने आपको बहुत ही सोभाग्य साली समझता हूं और इस अंतिम समय में भी लाश तक साथ बना रहे, ये मेरी सुब कामना है अबहु कुछ बोले, भायजी के लिए भी बोले, गल्तियां भी करें, तो भी भायजी की इतना शुब कामना होती उस आत्मा के ब्रती, और भायजी तो तपस्वी है त्यागी आत्मा है, उनकी तपस्वा की शक्ती से आत्मा तुरंट परिवर्तन होता है बाई जी हमेशा सिखाते हैं कि आप लोग सब जितने भी निमित भाई है, वे सब हमारा परिवार है, इनको शुब भावना से, शुब कामना से परिवर्तन करो जी इतनी जागी है, उतनी तपस्वी आक्मा है मैं ऐसे भाई जी के साथ रहते हुए, तीस साल हो गया लगबग, हम बहुत बहुत दिल से दन्यावाँ देते हैं और भाई जी को बतरी के उपनेक्ष में बहुत बहुत बढ़ा ही देते हैं अच्छा, पॉंप्शन है बार बार दिल ये आए, बार बार दिल ये जाए तू जिरे अदारोशा ये मेरी है और जो हैपी बार दिल ये आए, बार बार दिल ये जाए तू जिरे अजारोशा ये मेरी है और जो हैपी बार दिल ये जाए पार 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 दिल ये जाए